स्वागत है दोस्तों चत्तीसगर न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है युवती से दोस्ती, प्यार फिर मंगेतर बनाकर बनाता रहा संबंद अब कैरेक्टर पर शक्के चलते नहीं की शादी, युवक गिरफतार चत्तीसगर के बिलासपुर में युवती से दोस्ती, प्यार फिर शादी का जासा देकर शारीरिक शोशन करने वाले युवक को पुलिस ने गिरफतार किया है युवक युवती प्राइवेट जॉब करते हैं इसी दोरान दोनों के बीच दोस्ती और फिर प्यार हो गया युवक उसके साथ शादी करने के लिए अपनी माँ और बहन से मिलाया और रिष्टा तै कर लिया आरोपी उसे पत्मी मानकर शारीरिक संबंध भी बनाने लगा बाद में वो युवती के कैरिक्टर पर शक करते हुए शादी करने से इंकार कर दिया इससे परेशान युवती ने उसके खिलाफ केस दर्ज करा दी मामला सरकंडा थाना क्षेत्र का है टी आई फैजूल शाह ने बताया कि सरकंडा क्षेत्र में रहने वाली उन्तीस वर्षिय युवती की करीब दो साल पहले वाटसेप ग्रूप के जरिये उसकी पहचान सिविल लाइन क्षेत्र के जरहा भाठा ओमनगर निवासी लक्षमन मानिक पुरी और फलच्चु 49 से हुई वो भी प्राइवेट जॉब करता है दोनों आपस में बात करने लगे और उनकी दोस्ती हो गई तभी युवक्ने उसे शादी करने की बात कही और उसे अपनी मा और बहन से मिलाया इसके साथ ही युवक्ने के परिवार वालों से भी उसमें मुलाकात की दोनों पक्ष इस रिष्टे के लिए तयार हो गए इसके बाद युवक्ने कहा कि दोनों के परिवार वाले शादी के लिए तयार है अब दोनों की शादी भी हो जाएगी ये कहकर युवक में उसके साथ शारीरिग संबंद बनाया युवती के मना करने पर वो दोनों पती-पत्नी हैं कहकर लगातार उसके साथ संबंद बनाते रहा इस दोरान रिश्टा तेहोने के कारण युवती भी किसी को कुछ कह नहीं सकी लेकिन अब युवक उसके कैरेक्टर पर शक करते हुए शादी से इंकार कर दिया जिससे परेशान होकर युवती ने आरोपी लक्षमन मानिकपुरी के खिलाफ शिकायत कर दी जिसके बाद पुलिस ने केस दर्चकर आरोपी को गिरफतार कर लिया है